नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ नावेद माजिद और द लीडर हिंदी के खास प्रोग्राम पॉलिटिकल किस्से में आपका स्वागत है। पॉलिटिकल किस्से की इस कड़ी में हम बात करेंगे उस किसान नेता के बारे में जिनके आंदोलन से सरकारें कांप जाती थी। किसानों की मांग जब सरकार नहीं मानती थी तो वो नेता आंदोलन करता था और आंदोलन के दौरान आज के नेताओं की तरह मंच पर नहीं बल्कि वो किसान नेता किसानों के साथ जमीन पर बैठता था और हुक्का गुड़गुड़ाता था। उस हुक्के की गुड़गुड़ाहट से सरकार के दिल की धड़कनें बढ़ने लगती थी। आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे महेंद्र सिंह टिकैत के बारे में और उनका वो किस्सा बताएँगे जब उनके नेतृत्व में आंदोलन से सत्तारूढ़ दल को अपनी रैली की जगह बदलनी पड़ी थी। महेंद्र सिंह टिकैत किसानों के बीच बाबा टिकैत कहलाते थे। किसानों के बीच उनकी एक अच्छी पहुँच थी। एक उनकी आवाज में लाखों किसान इकट्ठा हो जाते थे। उस रोज भी दिल्ली में ऐसा ही हुआ। 25 अक्टूबर 1988 को महेंद्र सिंह टिकैत के नेतृत्व में दिल्ली के बोट क्लब में किसानों की रैली की तैयारी थी। बिजली और सिंचाई की दरें घटाने और फसल के उचित मूल्य सहित 35 सूत्रीय मांगों को लेकर पश्चिमी यूपी से बड़ी संख्या में किसान दिल्ली पहुँच रहे थे। प्रशासन ने किसानों को रोकने के लिए पुलिस बल का इस्तेमाल किया। लोनी बॉर्डर पर किसानों को रोकने के लिए पुलिस ने फायरिंग भी कर दी, जिसमें दो किसानों की मौत हो गई। बताते हैं कि करीब 14 राज्यों के 5 लाख किसानों ने उस वक्त दिल्ली में डेरा जमाया था। किसान के समूह ने विजय चौक से लेकर इंडिया गेट तक कब्जा कर लिया था। पूरी दिल्ली ठप हो गई थी। किसानों ने अपने ट्रैक्टर और बैलगाड़ियाँ भी बोट क्लब में खड़े कर दिए थे। उस वक्त बोट क्लब में पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की पुण्यतिथि के लिए एक मंच बनाया गया था। तमाम प्रकार की तैयारियाँ चल रही थी, लेकिन बाबा टिकैत तो बाबा टिकैत थे, वो उसी मंच पर बैठ गए। तब टिकैत ने केंद्र सरकार को चेतावनी देते हुए कहा कि सरकार उनकी बात नहीं सुन रही, इसलिए वो यहाँ पर आए हैं। ठेठ गवई अंदाज वाले बाबा टिकैत ने किसानों के साथ वहाँ 7 दिन तक धरना दिया था। टिकैत के नेतृत्व में 12 सदस्यीय कमेटी का गठन हुआ, जिसने तत्कालीन राष्ट्रपति और लोकसभा अध्यक्ष से मुलाकात की, लेकिन कोई फैसला नहीं हो सका। किसानों के प्रदर्शन के चलते कांग्रेस को इंदिरा गांधी की पुण्यतिथि की रैली का स्थान बदलना पड़ा था। कांग्रेस ने बोट क्लब के बजाय लाल किला के पीछे वाले मैदान में रैली की थी। तब टिकैत ने तत्कालीन राजीव गांधी सरकार पर गरजते हुए कहा था कि किसान की नाराजगी उन्हें सस्ती नहीं पड़ेगी। आखिरकार केंद्र सरकार पर किसानों के आगे झुकना पड़ा। राजीव गांधी के भारतीय किसान यूनियन की सभी 35 मांगों पर फैसला लेने के आश्वासन पर वोट क्लब का धरना 31 अक्टूबर 1988 को खत्म हो गया। कहते हैं कि इस आंदोलन से चौधरी टिकैत का वह कद हासिल हो गया कि प्रधानमंत्री से लेकर मुख्यमंत्री भी उनके आगे झुकने लगे थे। बाबा टिकैत जिस बात को कहते थे, सरकारें बिना आनाकानी के उस बात को मान लेती थी। बहरहाल आज का समय दूसरा है, आज के नेता दूसरे हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। मैं फिर हाजिर होऊँगा किसी नए किस्से के साथ। तब तक के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहें। धन्यवाद।